Brij's Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं सोयाबीन बड़ी की सब्जी की recipe share karne wali hu और ये सब्जी हम लंच डिनर कभी भी बना सकते हैं। बहुत ही tasty लगती है और healthy होती है। तो सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो सोयाबीन्स की सब्जी के लिए मैंने ले लिया है सोयाबीन्स की बड़ी 100 ग्राम। इसको हम पानी में, गर्म पानी में डालकर पहले फुला लेंगे और इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच हम नमक डाल देंगे और इसे अच्छे तरह से मिला लेंगे और 8 से 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 8 से 10 मिनट बाद ये फूल गया है और इसको अच्छा से हम निचोड़ लेंगे। इसका पानी पूरा निचोड़ गया है। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई को गरम करेंगे। कढ़ाई में 2 बड़ा चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे और सोयाबीन्स की बड़ियों को डालकर हम फ्राई करेंगे। आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और लगातार इसको मीडियम फ्लेम पर हम फ्राई कर लेंगे जब तक कि इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। तो इसका कलर थोड़ा लाइट ब्राउन हो जाएगा तब तक हम फ्राई करेंगे। इस तरह से लाइट ब्राउन हो गया है। अब हम बड़ियों को निकाल लेंगे और दूसरी कढ़ाई हम इस पे चढ़ा देंगे। जब कढ़ाई गर्म हो जाए तो इसमें हम 4 बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। सरसों के तेल की जगह कोई भी एडिबल ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। आधा चम्मच इसमें साबुत जीरा डालेंगे, 2 लौंग, 1 दालचीनी का छोटा टुकड़ा और 1 बड़ी इलायची डाल देंगे और 1 तेज़पत्ता डाल देंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें हींग डाल देंगे। जब फ़ोरन चटक जाए तब इसमें हम 2 बड़े साइज का प्याज कटे हुए, बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते रहेंगे और एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे ताकि ये जल्दी से फ्राई हो जाए और गल जाए। जब तक कि कलर चेंज ना हो जाए हम प्याज को फ्राई करेंगे। तो लाइट ब्राउन हो गया है प्याज। अब इसमें हम 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और आधा चम्मच इसमें अदरक का पेस्ट डालेंगे और 1 मिनट के लिए इसे भून लेंगे। 1 मिनट के बाद इसमें हम सूखे मसाले डालेंगे। तो इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, 1 चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और इसे भून लेंगे। और थोड़ा इसमें हम पानी डाल देंगे 2 चम्मच के करीब ताकि मसाले ना जले और इसे 1 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर लगातार भून लेंगे। और ये भून गया है मसाले। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डालेंगे। 2 मीडियम साइज के टमाटर इसका पेस्ट मैं बना ली हूँ, चाहे तो इसमें हम कटे टमाटर भी डाल सकते हैं। और इसे अच्छा तरह से मिला लेंगे मसालों में। 2 मिनट के लिए इसको हम भून लेंगे। उसके बाद ढककर 4 से 5 मिनट के लिए लो फ्लेम पर छोड़ देंगे। 4 से 5 मिनट के बाद टमाटर भी अच्छा से भून चुका है, पक अच्छा से मसाले पक गए हैं। इसको हम थोड़ा सा मिला लेते हैं।
बहुत अच्छा मसाले भून गया है। अब इसमें हम सोयाबीन्स की बड़ियों को डालकर और मसालों में बड़ियों को अच्छी तरह से मिला लेंगे और नमक हम स्वाद के अनुसार डाल देंगे। पहले भी हम बड़ी में नमक डाल चुके हैं तो उसी के अनुसार डालना है नमक। नमक और मिर्च हम अपने स्वाद के अनुसार लेंगे और इसमें फ्रेश हरा धनिया की पत्ती ले लेंगे और सभी को अच्छे तरह से मिला लेंगे। उसके बाद Garam Masala हम आधा चम्मच डाल देंगे और सभी मसालों को मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। और इसमें हम पानी डाल लेंगे, जितना हमें ग्रेवी चाहिए उतना ही हम पानी ऐड करेंगे और पानी को और मसालों को अच्छी तरह से मिलाकर ढककर छः से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे। छः से सात मिनट में ये कितना अच्छा इसका ग्रेवी गाढ़ा हो गया है और सब्जी बन करके तैयार हो गया है। अब इसमें हम फ्रेश हरा धनिया की पत्ती ऐड करेंगे और गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे हम गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। तो सोयाबीन badi ki sabzi आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे ऐसे आने वाले रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.